Assalam o Alaikum students, welcome to my YouTube channel World Of Education। और आज हम World Of Education की इस वीडियो के अंदर आपके साथ ENG101 की grand quiz की तैयारी किस तरह करनी है वो बात शेयर करेंगे, और grand quiz किस तरह होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह ताला। तो आप अगर ये तैयारी कर लेंगे तो आपके तकरीबन 80 टू 90% जो नंबर है वो आने के चांसेस पक्के हो जाएंगे। इसके अलावा मैं आपको एक और बात बताता चलूँ कि इंशाल्लाह इसी चैनल पर मैं आपके लिए grand quiz की जो साबका फाइल है यानी 2020 में जो पास्ट पेपर क्वेश्चन थे वो हुए थे वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। जो करंटली क्वेश्चंस आ रहे होंगे वो भी आपके साथ इसी चैनल पर मैं शेयर कर दूंगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त तौर पर मिल सके। सब्सक्राइब को प्रेस करने के बाद आपने बेल आइकन पर लाजमी प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन जो वो मिल सके। चलते हैं अपनी तैयारी की तरफ। आप सबको पता है कि आपकी जो इस टाइम एग्ज़ाम जो आपका जो सिलेबस आया हुआ है वो आपका लेक्चर नंबर 11 से लेकर लेक्चर नंबर 22 तक है, यानी सिर्फ और सिर्फ आपके पास 12 लेक्चर है। 12 लेक्चर में से आपने अच्छी तरह प्रिपरेशन कर लेनी। सबसे पहले क्या करना है आपने, आपने ये जो, जो ओवरऑल वर्क है ना इसको आपने कंप्लीट पढ़ना है। अब इसको कंप्लीट पढ़ने के बाद आपने जो अच्छी तरह चीज़ों को फोकस करना है वो कौन कौन सी, जिस तरह देखें सबसे पहले लेक्चर नंबर 11 में आपके पास आया हुआ है कि one case of slow reading, कि आप स्लो रीडिंग कर सकते हैं, वो कौन सा मेथड है आपके पास, वोकलाइजेशन मेथड है। इस तरह एक साइलेंट वर्ड है। इस तरह ये तमाम तरह चीज़ें जो ये आपने अच्छे तरीके से पढ़नी है। जो मेन चीज़ें मैंने यहाँ पर अंडरलाइन कर दी हैं और इंशाल्लाह with the passage of time video के साथ साथ मैं इसको अंडरलाइन जो है वो करता जाऊँगा। दूसरा देखें यहाँ पर मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, ये भी इंपॉर्टेंट है और पिछली दफ़ा ये क्वेश्चन बार बार दफ़ा पूछे गए थे कि वो कह रहा है कि you must recognise that purpose. आपको सबसे पहले रिकॉग्नाइज जानना पड़ेगा, पहचानना पड़ेगा अपना पर्पस क्या है, किसका पर्पस, राइटिंग की बात कर रहा है। आपको, आपको पता होना चाहिए कि आपकी टोटली इंग्लिश की किताब जो है वो रीडिंग और राइटिंग के बारे में है। तो सबसे पहले आपको रीडर का या पढ़ने वाले का आपको एटीट्यूड और टोन के बारे में पता होना चाहिए। अब जो एटीट्यूड और टोन है वो राइटर, राइटर की फीलिंग को एक्सप्रेस कर रही होती हैं। अब ये चीज़ें आती होती हैं कि राइटर की फीलिंग को कौन सी चीज़ एक्सप्रेस करती है, टोन एक्सप्रेस करती है, एटीट्यूड एक्सप्रेस करता है, या क्या चीज़ ऐसी है कि जो राइटर की फीलिंग को आपको बता रही होती है उसकी जब आप किताब पढ़ रहे होते हैं तो इसका बहुत ऑप्शन करेक्ट है, तो आपने इसको अच्छी तरह याद कर लेना है। फिर वो कह रहा है there are 3 common purpose of communication to inform, ये भी इंपॉर्टेंट है। वो कितने कम्युनिकेशन के पर्पसेज हैं जिसके ज़रिए आप क्या कर सकते हैं, आप जो है चीज़ों को, अ, जान सकते हैं, आप कम्युनिकेशन को, अ, जो है इन्फॉर्म कर सकते हैं। तो वो 3 पर्पसेज हैं, ये भी आपने इस तरह याद कर लेना है। आगे बात करें तो ये आपने एज इट इज़ पढ़ लेना है, जो इसके अंदर कुछ भी मुझे इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगा, लेकिन इंशाल्लाह जैसे लगेगा मैं आपके साथ दोबारा वीडियो बना के शेयर कर दूंगा। ओवरऑल मैंने पढ़ा हुआ है, इसके अंदर इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो नहीं हैं। आगे बात करें तो आपने अच्छी तरह पढ़ लेनी है, सिर्फ आपको राइटिंग और रीडिंग के बारे में बता रहा है कि आपने जो है वो किस तरह से राइट या रीड करना है और इसके अलावा कुछ नहीं है। काइंड्स ऑफ क्वेश्चन देखें जी, ये भी आपसे पूछ सकता है कि the kinds of question, the kinds of questions और reading passages are likely to be as follows. सबसे पहले आपको काइंड ऑफ क्वेश्चन के बारे में मीनिंग का पता होना चाहिए। मीनिंग क्या होता है? मीनिंग का मतलब होता है कि आपका मतलब क्या है, आप अपनी बात को कन्वे करना क्या चाहते हैं। फिर फैक्ट्स है, अब आपको पता है फैक्ट किसे कहते हैं। फैक्ट और ओपिनियन बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप इंपॉर्टेंट लिख लें, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। एक फैक्ट है और एक दूसरा ओपिनियन है।
वो आगे जाके मैं आपको दिखाता हूँ। ओके जी, एक फैक्ट है, इसको आप इंपॉर्टेंट लिख लें। उसके अलावा रीडिंग क्या होती है, लाइंस के दरमियान आप रीडिंग करते हैं। दूसरा आपके पास जो है वो मेटाफोर है। मेटाफोर किसे कहा जाता है, इसे जो है इस्तिआरा भी कहा जाता है, लैंग्वेज है, इसके अंदर भी आपने इसको इस तरह पढ़ लेना है, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दूसरी बात करते हैं समरी की। समरी क्या होती है, बहुत दफ़ा एक क्वेश्चन पूछा गया था, समरी किसे कहते हैं। समरी कहा जाता है रिजल्ट को। रिजल्ट का मतलब क्या होता है कि जनाब आपने टोटल चीज़ों को समराइज़ किया, आपने टोटल चीज़ों को देखा, उसके बाद आपने नतीजा ही निकाला कि ये आपका जो नतीजा होगा वो आपकी समरी के अंदर कंक्लूड करेगा। आगे आती है opinion, O P I N I O N S. Opinion का मतलब होता है राय। राय किसे कहते हैं, राय और फैक्ट में बड़ा फ़र्क है। मैं अगर आपको यहाँ पर समझाऊँ, थोड़ा सा ड्यूरेशन लंबा हो जाएगा, लेकिन आपको समझाना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओपिनियन कहा जाता है राय को, यानी आप अपनी राय का इजहार कर रहे हैं, जबकि ये होता है हकीकत। हकीकत का मतलब ये होता है कि आपने क्या करना है, आप कोई हकीकी चीज़ पे बात कर रहे हैं, और राय का मतलब कोई भी राय कर सकता है ना, कि मैं कह रहा हूँ कि आपका हो सकता है क्वेश्चन आ जाए, तो ये मेरी अपनी ओपिनियन है, लेकिन आपका आए या ना आए वो आप खुद देख रहे हैं, वो आपका फैक्ट है। तो ये दोनों चीज़ों में डिफरेंस याद रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये आपको लाजमी तौर पर पेपर में पूछा जाता है, इनफैक्ट ये फाइनल पेपर्स में भी आपको आएगा, जो आपके आगे फाइनल टर्म एग्जाम्स होंगे उसके अंदर एक से दो एम सी क्यू यहाँ के लाजमी आते होते हैं। तो आगे बात करते हैं जी लेक्चर नंबर ट्वेल्व की। लेक्चर नंबर ट्वेल्व में आपका क्या है, मेकिंग जो है आपका इन्फ्रेंसेस। इसमें आप क्या पढ़ेंगे, इसके अंदर आप ट्रू फॉल्स को देखेंगे, जो कि आगे जाके बात करेंगे हम जाके। ये देखिए आपने ये पढ़ लेना है एक दफ़ा पूरा, सिर्फ आपने अपने एम सी क्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको अच्छी तरह याद कर लेना है। बाकी अब आपको यहाँ पर याद करने वाली कोई चीज़ नहीं, आपने सिर्फ अपना कॉन्सेप्ट जो है उसको लाजमी इस तरह क्लियर कर लेना है। तो अगर हम बात करें तो ये एम सी क्यूज़ हैं, ये आ गया ओपिनियन और फैक्ट। ये वाले एम सी क्यूज़ बहुत दफ़ा पूछे जाते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ पर लिख भी लें इंपॉर्टेंट टॉपिक। अगर आपके पास फिजिकली हैंडआउट्स मौजूद हैं तो आपने इसको लाजमी तौर पर लिख लेना है। कह रहा है देखिए मैं अगर आपको एक समझाऊँ तो माय ब्रदर, मेरा जो भाई है असलम इज़ वेरी हैंडसम। जो असलम है वो बहुत ज़्यादा हैंडसम है। अब देखें हो सकता है वो मेरी नज़र मेरी नज़र में हैंडसम हो, लेकिन आपकी नज़र में हैंडसम ना हो, तो ये क्या है, ये एक ओपिनियन है। इस तरह का एम सी क्यूज़ पिछली दफ़ा आया हुआ था, इसीलिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। इसके अलावा क्या कह रहा है, लास्ट नाइट जो पिछली रात थी, there was an accident on the highway. अब एक एक्सीडेंट हुआ हाईवे पर, डेफिनेटली आपने देखा, मैंने देखा, तो ये क्या है, एक फैक्ट है। फैक्ट का मतलब ये एक हकीकत है कि हुआ था तो कोई कह रहा है ना, लेकिन हैंडसम है, अब हैंडसम आपकी नज़र में हो सकता है, उसके माँ बाप की नज़र में हो सकता है, लेकिन मेरी नज़र में नहीं हो रहा, तो इसका मतलब ये उसका ओपिनियन है, ये उसकी राय है, मेरी राय नहीं है। इसी तरह से आपने कुछ पॉइंट है फैक्ट और ओपिनियन के बारे में, इसको आपने इस तरह याद कर लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसमें भी आप इंपॉर्टेंट टॉपिक लिख लें। एक grand quiz की तैयारी कर रहे हैं हम, थोड़ी सी वीडियो का ड्यूरेशन जो है लंबा हो सकता है, लेकिन आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर किया जा सके। आगे क्या कह रहा है, value words after represent opinion. अब आपके वैल्यू वर्ड्स कौन से हैं ये आपने याद कर लेने हैं। ये भी पूछा जाता है कि एक पिछली दफ़ा बैड आया हुआ था, bad is a value word, क्या बैड एक वैल्यू वर्ड है, ट्रू और फॉल्स, तो आपका आंसर था ट्रू या फॉल्स। तो आपने इस तरह से याद रखना है कि आपका आंसर ट्रू होगा। इस तरह ये सारे वर्ड हैं जो कि आपने इस तरह से इसको पढ़ लेने हैं, इसको आपने भूलना नहीं है। ओपिनियन की डेफिनेशन भी आपको यहाँ पर दोबारा इसने बता दी, तो ये भी आपने इस तरह से याद कर लेनी है एक दफ़ा।
नेक्स्ट अगर आप मूवमेंट करें तो आपके पास थोड़े वेरियस फैक्टर्स लिखे हुए हैं, ये भी आपने इस तरह इसको पढ़ लेना। आपने अगर लेक्चर लिए हुए हैं तो आपके लिए ये कोई भी मुश्किल बात नहीं है। एडजेक्टिव्स क्या होते हैं, एडवर्बल्स क्या होते हैं, ये भी आपने इस तरह याद कर लेना है। टाइम रिपीट, ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि अर्लियर क्या है, अर्लियर एक एडजेक्टिव है, प्रोनाउन है, वर्ब है। तो आपको ये कैटेगरीज लाजमी आनी चाहिए। ये टेबल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये भी इंशाअल्लाह ताला आपने याद कर लेना। बाकी इंशाअल्लाह मैं आपके साथ जो आपकी करंटली फाइल है और 2020 में आने वाले जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपके साथ सारे इसी चैनल पर शेयर लाजमी कर दूंगा। तो आपने इसको भी इस तरह याद कर लेना। इंपॉर्टेंट चीज़ें मेरा काम है आपको बताना, लेकिन पढ़ना अब आपने खुद से है। चूँकि मैं इंशाल्लाह अपकमिंग डेज़ के अंदर अपकमिंग जो आएगा नेक्स्ट सेमेस्टर्स के साथ मैं ये जो नया आने वाले स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए भी मैं एक दफ़ा ये दिखा दूंगा, एक दफ़ा उनके लिए मैं टोटल जो लेक्चर्स हैं वो भी बना दूंगा। तो एडवर्बल्स की बात करें तो एडवर्बल्स में देखें सबसे पहले तो आपको अब दो कैटेगरीज मिल जाती हैं। उन दो कैटेगरीज में क्या क्या चीज़ें लाई करती हैं ये भी आपने याद रखना है। जिस तरह साइमल्टेनियसली अब इस, इसके अंदर आपके पास क्या है कि इन द मीन टाइम ये कहाँ पर कंसिस्ट करेगा एडवर्बल की सेकंड टाइम में, व्हेन कहाँ पर कंसिस्ट करेगा वो भी साइमल्टेनियस में। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं, ये आपने याद करनी है। बाकी जो टॉपिक सेंटेंसेस आपके पास जितने बहुत बड़े बड़े सेंटेंसेस इसको आपने स्किप कर सकते हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें लेक्चर नंबर 14 की तो टेक्स्ट आ जाता है। टेक्स्ट के अंदर आपने क्या करना है, एक्शन क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आपने इसको अच्छी तरह याद करना है कि एक्शन क्या होता है। इसके बारे में आपने अपना कॉन्सेप्ट लाजमी ले लेना है। कोई भी चीज़ समझ नहीं आएगी तो मुझसे कमेंट्स में आपने लाजमी पूछ लेना है। करेक्टर्स क्या होते हैं, जिस तरह आपको पता है कि टीवी ड्रामाज में आप देखते हैं करेक्टर, तो करेक्टर का मतलब होता है किरदार। किरदार किसी का भी हो सकता है ना, कोई भी किरदार निभा सकता है। तो इस तरह से आपने किरदारों को याद रखना है। टोटल ये एक आपकी जो फैक्ट बुक है वो उस पर कंसिस्ट कर रहा है, तो आपने इसको बस अपना कॉन्सेप्ट लाजमी क्लियर करना है। इसके अलावा आपको रट्टा लगाने की ज़रूरत है ही नहीं। स्पीच किसे कहते हैं, स्पीच का मतलब होता है बात करना, यानी बातचीत को हम स्पीच कहते हैं। किस तरह की आपसे आप अगर आप किसी छोटे से बात करें तो आपको पता होना चाहिए मैंने बात किस तरह करनी है। अगर आप किसी बड़े से बात करें तो आपको पता होना चाहिए मैंने किस तरह से बात जो है वो करनी है। फिर डायरेक्ट स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है, डायरेक्ट का मतलब ये होता है कि अगर मुझे आपकी कोई चीज़ पसंद नहीं है तो मैं आपको डायरेक्ट कह दूंगा नहीं जी आप गलत काम कर रहे हैं या मुझे आपकी स्टेटमेंट पसंद नहीं आई। इस तरह एक इनडायरेक्ट होता है। इनडायरेक्ट का मतलब क्या होता है कि मैं आपसे ऊपर नीचे करके बात कर रहा हूँ, एज लाइक एज कि मैं आपको करूँ नहीं अगर आप ऐसे नहीं ऐसे कर लेते तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर था। तो इस तरह से एक ये चीज़ें होती हैं, ये भी आपको लाजमी तौर पर याद रखनी होती हैं। उसके अलावा यहाँ पर देखें ये भी एक टेबल इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी आपने इतना पढ़ लेना। वगैरह है कि 5 वैलिड करेक्टर्स हैं जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं हर सेंटेंस में। कौन कौन से आप फॉर एग्जांपल कह सकते हैं, फॉर इंस्टांस कह सकते हैं, इसके अलावा एन एग्जांपल ऑफ दिस कह सकते हैं। तो ये तमाम तर वो चीज़ें हैं जिसके ज़रिए आप अपने सेंटेंस को, आप अपनी बात को अच्छे तरीके से जो है रिप्रेजेंट कर सकते हैं किसी के भी सामने। राइटिंग की बात हो रही है तो हम राइटिंग में ज़्यादातर आपने देखा होगा इंग्लिश में आपकी जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी है वो फॉर इंस्टांस को इस्तेमाल करती है। इसका मतलब ये होता है मिसाल के तौर पर एक ही बात है, लेकिन एक ही बात को बहुत ज़्यादा जो तरीके होते हैं उनमें लिखा जा सकता है, उनमें पढ़ा जा सकता है। तो इसके बारे में वो आपको इस लेक्चर में बता रहा है। लेक्चर नंबर 15 की बात करें तो अब आपके सामने है इंटरप्टिंग और विजुअल डेटा। इसका मतलब क्या होता है, इसमें भी आपने इस तरह पढ़ लेना है। देखें जी यहाँ से देखें वो क्या कह रहा है आपको कि वो ये कह रहा है कि आप फॉरगॉटन कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन 75%। ये आता नहीं होता, ये आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। ये आपको बता रहा है कि अगर आप पढ़ते हैं तो आपकी इन्फॉर्मेशन आप इतने परसेंट याद रखते हैं, अगर आप लिखते हैं तो आपको इतने परसेंट याद होती है। इसके बारे में आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
नेक्स्ट अगर मूवमेंट करें तो नेक्स्ट ये देखें आपको उसने यहाँ पर एक टोटल जो है वो ट्रू फॉल्स की एक्सरसाइज दी हुई है। ट्रू फॉल्स आपके इंग्लिश के अंदर ज़्यादा आते होते हैं तो ये आपने इस तरह याद कर लेने हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको आपने स्किप नहीं करना। फिर ग्राफ की बात करें तो, तो ग्राफ की डेफिनेशन भी बहुत दफ़ा पूछी जाती है, क्या होती है। ग्राफ एक इलिटरेट कर रहा होता है, आपको बता रहा होता है कि रिलेशनशिप क्या है टू थिंग्स के अंदर, जो कि आप क्या करते हैं और which is measured on vertical axis and the other और हॉरिजॉन्टल एक्सिस। अब मैथमेटिक्स के स्टूडेंट है, आपको सबको पता है कि वर्टिकल एक्सिस और हॉरिजॉन्टल एक्सिस में फ़र्क क्या है, इस तरह और इस तरह वाला। अब ये जो ग्राफ होते हैं ये आपको दो चीज़ों के सामने डिस्टेंस बता रहे होते हैं, इनका रिलेशन रिलेट करके आपको दिखा रहे होते हैं, आपको बता रहे होते हैं। बार ग्राफ क्या होता है, बार ग्राफ को किस से रिप्रेजेंट किया जाता है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है कि बार ग्राफ को किससे रिप्रेजेंट किया जाता है। तो आपको ना ये आना चाहिए कि जो क्या कोलन होता है इसको बार ग्राफ से रिप्रेजेंट किया जाता है। Bar graph is similar to the line graph except that the bar extending from either the vertical on the horizontal axis. Bar graph वगैरह सिमिलर होता है किसके, लाइन ग्राफ के। ये भी एमसीक्यू आपसे पूछा जाता है कि bar graph is similar to which one, line graph, खाली ग्राफ या नन ऑफ देम। तो आपको पता होना चाहिए जो बार ग्राफ होता है वो लाइन ग्राफ को डिस्टर्ब कर रहा होता है, वो लाइन ग्राफ को बता रहा होता है, दिखा रहा होता है, उसी के सामने वो उसको जो है वो पेश कर रहा होता है सारी चीज़ों के बारे में। आगे बात की जाए अगर तो आगे क्या है आपका, आगे भी फिलिंग द ब्लैंक्स है, इसको आप स्किप वगैरह कर सकते हैं, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आगे बात करूँ इससे आगे तो देखें आपके सामने कंपैरेटिव है, एब्सोल्यूट है, ये आपने सिर्फ एज अ नॉलेज के लिए सिर्फ पढ़ लेना, यहाँ से ज़्यादातर कुछ नहीं आता होता। आगे ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, there are many reasons for using component in discourage, they may be show as equivalent है, नॉन इक्विवेलेंस है, द सुपरलेटिव और पैरेलल इंक्रीज, चीज़ें क्या होती हैं ये आगे जाके आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो एग्जाम्पल्स आपको बता रहा है, देखें एग्जाम्पल में क्या आपको बता रहा है। अच्छा एक और एक चीज़ की आपको मैं यहाँ पर बता चलूँ कि इक्विवेलेंस ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी बड़ा पूछा जाता है कि इक्विवेलेंस का मतलब क्या होता है कि आप किसी भी वर्ड्स को कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, कोई शो कर रहे हैं इक्विवेलेंस, जिस तरह सेम, जिस तरह ईच है, इधर है, आल है, बोथ है, तमाम तर ये जो टेबल है ये इक्विवेलेंस का टेबल है, ठीक है, ये टेबल ऑफ इक्विवेलेंस है। तो ये वर्ड्स आपने सारे याद रखने हैं, ये वर्ड्स आपसे पूछे जाते हैं, जिस तरह are similar, are similar is a equivalence या क्या कह रहा है नॉन इक्विवेलेंस या सुपरलेटिव। तो आपको पता होना चाहिए कि जो, अ, ये वाला जो टेबल है ये इक्विवेलेंस का है, तो ये आपने इक्विवेलेंस ही लगाना है। तो ये आपने लफ्ज़ जो है इसको अच्छी तरह याद कर लें, इसका रट्टा लगा लें तो ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। फिर नॉन इक्विवेलेंस क्या आ जाता है, ये टेबल ऑफ नॉन इक्विवेलेंस है। इसके अंदर आप क्या बात करते हैं, नॉट एज यानी more than, fewer than, less than, not equal to, यानी इसके अंदर आप ये बात करते हैं कि जो काम नहीं हो रहा या बहुत ज़्यादा किसी भी क्वालिटी को शो कर रहा है तो आप यहाँ पर जो है वो, अ, इस चीज़ की बात करते हैं, नॉन इक्विवेलेंस की बात करते हैं। तो ये टेबल आपने इस तरह याद कर लेना। इसका मतलब क्या होता है कि वर्ड को और जो कंस्ट्रक्ट कर रहा होता है वो नॉन इक्विवेलेंस होता है, यानी इक्विवेलेंस का मतलब ये होता है कि वो किसी की बराबरी को शो नहीं कर रहा होता, जबकि इक्विवेलेंस का मतलब ये होता है ये इक्वल से वर्ड निकला वो किसी की भी बराबरी को इस्तेमाल जो है वो शो कर रहा होता है। सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है, सुपरलेटिव डिग्री के अंदर आप ई एस टी का इजाफा करते हैं, मोस्ट का इजाफा करते हैं और लीस्ट का इजाफा करते हैं। और मेरा नहीं ख्याल कि इसको आप स्किप कर सकते हैं क्योंकि ये वो टॉपिक्स हैं जो कि पिछले क्विज़ के अंदर 2020 के अंदर हर स्टूडेंट के क्वेश्चन में, हर स्टूडेंट के क्विज़ में आए हुए थे, तो ये आपने अच्छी तरह याद कर लेना, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
उसके आगे पैरेलल इंक्रीज़ क्या होता है, ये भी आपने सिर्फ एज ए नॉलेज के लिए पढ़ लेना है। इसके अलावा आपको इक्विवेलेंस और नॉन इक्विवेलेंस का मैंने बता दिया, सुपरलेटिव डिग्री का भी मैंने बता दिया, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। फिर आगे आपको वही डिफरेंस बता रहा है, अगर आप पीछे अच्छी तरह पढ़ लेंगे तो आपको जो डिफरेंस है आपके सामने वो आ जाएगा सारा। उसके आगे बात करते हैं, ये भी मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर, ये क्या है एवेल्यूएटिंग टेक्स्ट। एवेल्यूएट आप किस तरह कर सकते हैं टेक्स्ट को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टोन क्या होती है आपकी, जिस तरह ऑप्टिमिस्टिक है, ऑप्टिमिस्टिक क्या कहते हैं खुशी या मायूसी को। इसके अलावा फिर आपके पास बिटर है, तल्ख को, फिर टॉलरेंट है, कब टॉलरेंट का मतलब क्या होता है, जो आपकी आ, होती है बर्दाश्त होती है, हम उसे टॉलरेंट कहते हैं। फिर इसके अलावा जो सेंटिमेंटल है, इमोशंस को हम सेंटिमेंटल्स कहते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इमोशंस को आप क्या कहते हैं, वो सेंटिमेंटल कहा जाता है। फिर ह्यूमर है, ह्यूमर हम मज़ाहिया को कहते हैं। अब आपसे क्या करेगा, अब आपसे पूछेगा, जिस तरह मैं अगर आपसे कहूँ ना, जिस तरह ऑप्टिमिस्टिक है, ऑप्टिमिस्टिक का मतलब ये होता है मायूसी। अब मायूसी का मतलब ये होगा कि मैंने आपसे कहा है कि जनाब ये आपके नंबर जो हैं वो कम हैं, हालांकि आपके नंबर अच्छे हैं, लेकिन मैं आपको किसी के सामने इलिटरेट कर रहा हूँ, मैं आपको जो है वो आपकी बेइज्जती कर रहा हूँ, तो ये आपके लिए मायूस कुन है। तो अब आप यहाँ पर क्या हो रहे हैं, अब ऑप्शन में आपसे पूछेगा कि अब आप यहाँ पर ऑप्टिमिस्टिक आपकी फीलिंग है, बिटर फीलिंग है आपकी, या टॉलरेंट है। तो डेफिनेटली अब अगर आप मायूस हो रहे हैं तो आपकी जो है वो ऑप्टिमिस्टिक है। या अगर मैं आपको खुश करूँ कि आप बहुत अच्छे हैं जनाब और आपका जो आपकी जो तैयारी है वो अच्छी है, आप इस तरह करते हैं, आप उस तरह करते हैं, तो आप खुश हो रहे हैं, तो वहाँ पर भी आपकी जो फीलिंग होगी वो ऑप्टिमिस्टिक होगी। इस तरह से मैं आपके साथ अगर कोई बर्दाश्त करने की बात कर रहा हूँ, मैं कोई मज़ाहिया बात करूँ, तो ये तमाम तर चीज़ें आपने अच्छी तरह पढ़ लेनी है, आपने अपने लेक्चर में अच्छी तरह प्रिपेयर की हुई हैं। अब मैं इतना ज़्यादा तो आपको डिटेल से नहीं बता सकता क्योंकि अब मेरा मकसद वीडियो बनाने का सिर्फ ये है कि मैं आपके साथ इंपॉर्टेंट चीज़ें शेयर कर दूँ जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। वर्बल आयरोनी ऑकर्स क्या होते हैं ये भी आपने एक दफ़ा पढ़ लेने हैं। ये लाइन मैंने यहाँ पर अंडरलाइन की हुई है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वर्बल जो आयरोनी ऑकर्स होते हैं ये किसकी वजह से बनते हैं, क्या होता है, ये टॉन्ट की वजह से होते हैं, तो ये आपने इस तरह याद कर लेने हैं। फिर इसके अलावा एग्रीमेंट किसे कहते हैं, एग्रीमेंट कहते हैं कि एक जो in which in in is one in which you make a point and then provide support. Agreement उस चीज़ को कहा जाता है कि जनाब दो बंदों की एक ही चीज़ पर रजामंदाना जो कारकर्दगी होती है उसे एग्रीमेंट कहा जाता है। तो आगे आपको एग्जांपल दे रहा है कि माई नाइट बोर्ड जो मेरे नेबर्स हैं वो इनकंसिडरेटेड हैं, वो एक्सेप्ट यू टू प्रोवाइड। तो आपने अच्छी तरह ये सब कुछ पढ़ लेना है। इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स है, मेरा काम है आपको सिर्फ वो बताना। इसके अलावा ये देखें जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी मैंने यहाँ पर अंडरलाइन कर रखा है। वो कह रहा है आयरोनी ऑलवेज इन्वॉल्व डिस्क्रिपेंसी। जो आयरोनी होती है, होता क्या है, ये टोंट को कहते हैं, यानी आप किसी को टोंट करें उसी को आप इंग्लिश के अंदर वही आयरोनी का नाम दे देते हैं। तो उसके अंदर जो क्या होती है, उसके अंदर आप डिस्क्रिपेंसी को इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वो आप शो कर रहे होते हैं, वो सर्कुलर रीज़न की वजह से, किसी भी रीज़न की वजह से आप उसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपने इसको इस तरह पढ़ लेना है। मैं आपको पेज नंबर भी दिखा देता हूँ इसका। पेज नंबर इसका 105 है और 105 के अंदर ये लाइन लिखी हुई है, इसको अच्छी तरह से आपने याद कर लेनी है। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो क्या होता है, हैस्टी जनरलाइजेशन किसे कहते हैं? This is that conclusion that is not logical. देखिए हैस्टी जो जनरलाइजेशन होता है ये एक वो कंक्लूजन होता है, वो नतीजा होता है जो कि लॉजिक नहीं बता रहा होता। यानी कि अगर किसी भी चीज़ के पीछे लॉजिकली बात की जाए ना तो ये लॉजिक आपको नहीं दिखा रहा होता, सिर्फ ये आप कह सकते हैं कि आपको ये एक कॉमन सा या एक बिल्कुल ही जो बेवकूफ़ाना अगर आप नतीजा निकाल लें बिना बात सुने बगैर, तो ये वो वाला जो जनरलाइजेशन जो आपका कंक्लूजन होगा वो होगा आपके पास। इसके अलावा इधर का मतलब क्या है, फेलिका का मतलब क्या है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो आपने इसको भी इस तरह याद कर लेना है। कंपेरिजन की बात करें तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लोज फॉर कंपेरिजन, क्लोज क्या होता है ये आपके पास डेफिनेशन लिखी हुई है, इसको आपने इस तरह याद कर लेना है। इसके अलावा कंपेरिजन में से आता क्या क्या जनाब, आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाता है। फॉर एग्जांपल ये पैराग्राफ है आपका, और पैराग्राफ का मेन मकसद क्या है, उसका टॉपिक सेंटेंस क्या है। जिस तरह मैंने कहा I am a good, I am a good boy, ठीक है। अब इसका टॉपिक सेंटेंस क्या है आपके पास, वो ऑप्शन आपको दे देगा, one option, two option, three option. तो वो आपने उसको आपको आना चाहिए, आपको जो है नतीजा निकालना आना चाहिए कि इसका टॉपिक क्या होगा, इसका क्या क्या चीज़ है। आपने पैरा अच्छी तरह पूरा पैराग्राफ को पढ़ना है, पूरे कंपैरिजन को पढ़ना है, उसके बाद आपने इसका जो टॉपिक सेंटेंस है वो आपने निकाल लेना है। एक्सरसाइज वन है आपके पास, इस तरह का बहुत ज़्यादा आपसे पूछा जाता है। जिस तरह ये है कि down by the syllabus, down by dash syllabus, the, on, to, further. तो आपको पता होना चाहिए कि हमने अप्रोप्रिएट सेंटेंस को इस्तेमाल करना है। मैंने आपके लिए एक और फाइल बना रखी है जिसके अंदर टाइम पीरियड के मैंने आपको बताया, वो भी मैं इंशाल्लाह आपके साथ जितना जल्दी पॉसिबल हो सकता है वो आपके साथ इसी चैनल पर शेयर कर दूंगा, ताकि आपको उसके बारे में भी अच्छी तरह दिखाया जा सके, अच्छी तरह बताया जा सके। तो ये वो आंसर्स की एक्सरसाइज है, ये आपने अच्छी तरह कॉपी कर लेनी है, एक दफ़ा अपनी आंखों से गुजार लेना है, इसको अच्छी तरह पढ़ लेना आपने। ये एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी आपको जो टॉपिक जो लेसन नंबर सेवनटीन है, लेसन नंबर सेवनटीन ओवरऑल बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो ये आपने इस तरह याद कर लेना है। लेक्चर नंबर एटीन की बात करें अगर, तो लेक्चर नंबर एटीन के बारे में आपसे रीडिंग की ही बात कर रहा है, वही बात है कि आपने बार बार रीडिंग की क्या करना है। ये आपको ट्रू और फॉल्स की बात कर रहा है, तो आपने ट्रू और फॉल्स में अच्छी तरह इसको याद कर लेना है। अंडरस्टैंडिंग द पैसेज आपने करना है। अब आप ये क्या करेंगे, अब आप देखेंगे आपको उसने एक पैसेज दे दिया है, इस पैसेज को आपने कंप्लीट रीड करना है, उसके बाद आपने ये बताना है कि ये क्या ट्रू है या फॉल्स है। इस तरह के आपसे सिर्फ दो से तीन लाइन का पैसेज आता है, तो उसी चीज़ के बारे में आपसे पूछता है कि आपने बता देना होता है, उसका मेन आइडिया आपने बताना होता है। मेन आइडिया के बाद आपने बताना होता है क्या ये पैसेज में बात की गई थी या नहीं की गई थी। उसके आगे ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपने इस तरह कर लेना है। लेक्चर नंबर नाइनटीन की अगर बात करें तो लैंग्वेज के बारे में बता रहा है, टाइप्स ऑफ मेमोरी, ये भी आपका सारा वही है जो मैंने आपको पीछे बता दिया है। ये सारे आपने मेन आइडिया बताने हैं। आपको पता है कि आपके सामने एक टॉपिक होगा, उस टॉपिक को आपने देखना है और उस टॉपिक के बाद आपने उसका मेन आइडिया जो है वो जनरेट करके इनको दिखा देना है, उनको बता देना है। तो अप्रोप्रिएट जो होगा वही आपने लिखना है। अप्रोप्रिएट किसे कहा जाता है, अप्रोप्रिएट का मतलब होता है मुनासिब जो अल्फाज होंगे आपने उसी को लिख लेना है। लेक्चर नंबर ट्वेंटी की बात करें तो ये देखें क्या लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट लेक्चर सेंटेंस में पहले आता है। अच्छा, कॉज और अफेक्ट की बात करें अब, कॉज कहते हैं वजह को, अफेक्ट किसे कहा जाता है, अफेक्ट कहते हैं जिसकी वजह से हुआ, जिस में हुआ। अब देखें बात किस तरह करेंगे अब आगे, यहाँ पर एक एग्जांपल इसकी दी, दी होगी, तो ये ट्रू फॉल्स आपने इस तरह पढ़ लेना है सबसे पहले। अब बात करते हैं एग्जाम्पल्स की।
कंटेंट रिव्यू है, इसको भी आपने एक दफ़ा अच्छी तरह रीड आउट कर लेना है। इसके अलावा जहाँ पर इसकी एग्जांपल्स हैं वो ये रही। तो ये देखें जी, ये आपके सामने एग्जांपल्स हैं, इस तरह की एग्जांपल आपसे पूछी जाती हैं। अब आपको पता होना चाहिए कि ये कोज है या ये अफेक्ट है। तो कोज और अफेक्ट का मतलब क्या होता है? कोज का मतलब ये होता है कि वजह किसकी वजह से हुआ, और अफेक्ट जब हो गया जब एक दफ़ा तब उसका अफेक्ट क्या होगा, ठीक है। तो ये आपने इस तरह याद कर लेना है। कंप्यूटर ये वाली जो एग्जांपल है ये वाली भी पिछले क्विज में बहुत ज़्यादा पूछी गई थी, तो आपसे मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ, ये भी आपने इस तरह से एक दफ़ा पढ़ लेनी है। उसके आगे आपको इस तरह का एक पैराग्राफ दे दिया जाता है, लेकिन ये पैराग्राफ आपके जो सब्जेक्टिव टाइप होता है उसके अंदर आता है। इसके अलावा ये आने के चांसेस नहीं होते हैं क्विज़ के अंदर, तो आपने इसके बारे में परेशान नहीं होना। ट्वेंटी वन की बात की जाए तो ये भी वही पैराग्राफ है जो कि आपको ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर रहा है कि आप ग्राफिकली अपनी इन्फॉर्मेशन को किस तरह दे सकते हैं। ये आपने जो एक्सरसाइज सोल्व होती है ये आपने लाजमी इस तरह कर लेनी है। अंडरस्टैंडिंग आप, आप ये पूरा पैसेज है, इस पूरे पैसेज को अंडरस्टैंड करने के बाद आपको यहाँ पर उसने दिए हुए हैं, तो ये आपने इस तरह पढ़ लेने हैं। अगर तो ये इसके अंदर होगा तो वो ट्रू होगा, नहीं होगा तो वो फॉल्स हो जाएगा। तो ये वो वाली चीज़ें हैं जो कि आपने पैसेज को देख के रीड आउट करनी है। तो वो आपको ये जिस तरह आपने नाइन टेन के अंदर कंपेरिजन लिखा हुआ था तो आप उसके अंदर से क्वेश्चन के जो आंसर थे वो निकालते होते थे, उसी तरह से ये आपका है। इंग्लिश आसान है, लेकिन आपने थोड़ा सा अपना कॉन्सेप्ट जो है उसको लाजमी इस तरह क्लियर कर लेना है। उसके आगे बात करें लेक्चर नंबर ट्वेंटी टू की, तो लेक्चर नंबर ट्वेंटी टू क्या है, कम्प्लेक्स राइटिंग सेंटेंस टाइप्स हैं आपके पास। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर जो जेरेंट है, इन्फिनाइट है या इन्फिनेटिव है, रिलेटिव जो एडवर्ब है, ये तीनों डेफिनेशन आपने इस तरह याद कर लेनी है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसके बारे में आपने ये ओवरऑल पढ़ लेना अच्छी तरह से। ये एज अ एम सी क्यूज़ आपसे बहुत दफ़ा पूछा जाता है। फिर सिंपल सेंटेंस क्या होता है, सिंपल सेंटेंस की पहचान क्या होती है, इसके अलावा ये आपने इस तरह पढ़ लेना है। प्रैक्टिस आपको दी हुई है, प्रैक्टिस आप छोड़ भी सकते हैं। इसके अलावा डिपेंडेंट वर्ड्स क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। डिपेंडेंट वर्ड वो वर्ड्स होते हैं जिसके ऊपर डिपेंड हो रही होती चीज़ें। जिस तरह यहाँ पर पंचुएट इसने दिया हुआ है, तो ये आपके सामने वर्ड्स शेयर किए हुए हैं, तो ये सारे के सारे जो पंचुएट डिपेंडेंट वर्ड्स हैं वो आपके साथ एग्जांपल यहाँ पर शेयर कर रहा है, लेसन रिव्यू दे रहा है। यहाँ पर कुछ मैंने लिखा हुआ है। सिंपल सेंटेंस क्या होता है, देखें जी, simple sentence it consist of single subject. ये आपने याद रखना है, जो सिंपल सेंटेंस होता है ये कंसिस्ट करता है सिंगल सब्जेक्ट पर। इंडिपेंडेंट क्लास क्या होता है, इंडिपेंडेंट क्लास सिंपल सब्जेक्ट होता है। कंपाउंड सेंटेंस क्या होता है, कंपाउंड सेंटेंस, कंपाउंड का मतलब होता है दो, तो जब आपके पास टू इंडिपेंडेंट क्लास आ जाएंगे वो कंपाउंड सेंटेंस बन जाएगा। और आगे जाके जब आप कंप्लेक्स सेंटेंस की बात करेंगे तो it is a sentence that contains an independent clause. ये वो सेंटेंस होता है जो कि कंटेन होता है इंडिपेंडेंट क्लास में and one or more dependent clauses, और वन और मोर डिपेंडेंट क्लासेस के अंदर होता है जिसको हम किससे जोड़ते हैं, ऑल थो से, आफ्टर से, बिकॉज से, सिंस से, वन से, यानी ये वो अल्फाज हैं जिससे आप कम्प्लेक्स सेंटेंस को जोड़ते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ है, अगर आपको नहीं समझ आई तो आपने मुझसे पूछ लेना है। यहाँ तक आपका सिलेबस था, तो आगे आपका लेक्चर नंबर ट्वेंटी थ्री स्टार्ट हो रहा है, तो वो इंशाल्लाह आपको जब आगे आप जाएंगे तो मैं आपको उसमें भी एक आपके सामने वीडियो बना के जो है वो कर दूंगा। I hope dear students आपको समझ आ चुकी होगी। इसके अलावा मैं आपसे फिर कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह अपकमिंग डेज़ में आपका जो इस्लामियात है, पाक स्टडी है, वो भी मैं आपके साथ इंपॉर्टेंट जो लेक्चर्स हैं वो भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। C S one zero one के मैंने इस चैनल पर ऑलरेडी एम सी क्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शेयर किए हुए हैं, तो आप वो भी देख सकते हैं। तो आप अगर मेरे चैनल पर न्यू है तो उसको सब्सक्राइब करना मत भूलें।
तो सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन जो है बर वक्त तौर पर मिल सके। इसके अलावा मैं अपकमिंग डेज़ में आपके लिए जो मज़ीद सब्जेक्ट्स हैं उनकी भी सेमेस्टर वन के स्टूडेंट्स के लिए उनकी भी मैं आपके लिए जो है वो लेकर आऊँगा, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है एम के लिए, और जो करंटली आपकी फ़ाइल है दो हज़ार बीस में क्वेश्चन आए हैं वो भी आपके साथ शेयर कर दूँगा इसी चैनल पर। I hope आपको समझ आ चुकी होगी, कुछ भी समझ नहीं है तो आपने मुझसे कमेंट्स सेक्शन में लाजमी पूछ लेना है, मैं इंशाल्लाह आपके कमेंट्स का रिप्लाई करके आपको एज सुन एज पॉसिबल आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर कर दूंगा। ओके Dear students, अल्लाह हाफिज़। आखिर में आपसे यही रिक्वेस्ट है, इसको किसी भी सोशल मीडिया जो आप प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर रहे हैं, काइंडली यूनिवर्सिटी ग्रुप्स में वगैरह में लिंक जो है लाजमी शेयर कर दें ताकि मुझे भी वीडियो का फ़ायदा हो सके। ओके Dear students, अल्लाह हाफिज़।